हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dharender singh. आज की जो वीडियो है उसमें समझने वाले वैल्यू एडेड के practical Questions जो कि बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं, उसको हम समझेंगे बहुत ही अच्छे से। और ये है sandeep garg की बुक से हम समझने वाले हैं, ठीक है। इससे पहले अगर आपने इसकी थियोरेटिकल वीडियो नहीं देखी है, वैल्यू एडेड मेथड क्या होता है, फॉर्मूला कैसे होता है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पहले आप वो वीडियो जाके देखिए, तब आपको ये समझ में आएगा Questions. चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से सबसे हमने पहले के लिए एग्जाम्पल नंबर वन इसका करा था और एग्जाम्पल अब थ्री हम यहाँ से कर रहे हैं। क्वेश्चन बड़ा बेहतरीन है, देखो क्या लिखा हुआ है। आपको एक एक्स फर्म का डाटा दे रखा है, आपको निकालना है net value added at market price, ठीक है, ये आपको निकालना है। ध्यान रखना, ग्रॉस वैल्यू एडेड जो होता है वो मार्केट प्राइस पे ही होता है, यानी कि जो भी जीडीपी निकलती है, जीडीपी कह दो या ग्रॉस वैल्यू एडेड, वो एक ही बात है, वो मार्केट प्राइस पे ही होता है। लेकिन हमें नेट निकालना, नेट का मतलब हो गया डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ता है। तो सेल्स दे रखे है, closing stock, indirect taxes, depreciation, ये सब दे रखा है। चलो एक बार पहले फॉर्मूला ले लेते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं फॉर्मूला। तो वैल्यू एडेड निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, value added is equal to value of output minus intermediate consumption, ठीक है। अच्छा, एक चीज ग्रॉस वैल्यू जो, ये जो वैल्यू एडेड होता है, इससे निकलता क्या है, इससे निकलता है gross value added at market price, यानी कि gross value added. Value added का मतलब बेसिकली जीडीपी है, जीडीपी और वैल्यू एडेड में ज़्यादा कोई डिफरेंस कुछ नहीं है। तो ग्रॉस वैल्यू एडेड निकलता है, डेप्रिसिएशन, ग्रॉस का मतलब डेप्रिसिएशन माइनस नहीं हो रखा होता है इसमें, और मार्केट प्राइस पर निकलता है गुड्स और सर्विस की वैल्यू, यानी कि जी, जी वी ए या ग्रॉस जीडीपी बोल सकते हैं इसे, ठीक है। और वैल्यू आउटपुट में क्या क्या लेंगे, देखो क्वेश्चन में अगर ध्यान से देखो तो हमारे सामने सेल्स गिवन है और क्लोजिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक के बारे में पता है, यानी कि चेंज इन स्टॉक भी पता है, और हमें कुछ नहीं पता। हमें वैसे वैल्यू एडेड में बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, हम सेल्स भी ले सकते हैं, प्रोडक्शन फॉर सेल्फ कंजम्पशन वो भी लेना पड़ता है, लेकिन वो दिन रखा तो अब क्या लेंगे, चेंज इन स्टॉक, यानी कि स्टॉक बचा हुआ कितना था, और यहाँ पर माइनस करेंगे। अब देखो ध्यान से, जब आपके सामने पूरी हेडिंग का अमाउंट दे दी इंटरमीडिएट कंजम्पशन, तो परचेज और रॉ मटेरियल अलग से नहीं लेंगे, ध्यान रखना, परचेज और रॉ मटेरियल इसके अंदर इंक्लूड होगा। इंटरमीडिएट कंजम्पशन में रॉ मटेरियल का परचेज, बाकी जो भी खर्चे होते हैं आपका पीछे फैक्ट्री का, वो सब इंक्लूड होता है। तो इसके अंदर ये रॉ मटेरियल खर्चा इसमें पहले से इंक्लूड है, तो हमें मेन हेडिंग का लेना है सिर्फ खर्चा, जब हेडिंग के बारे में पूरा दे रखा है, समझ आ गई बात। तो ये सीधा चालीस रुपये से लूँगा मैं, तो सीधा चालीस माइनस कर दूँगा। तो ये ध्यान रखना है कि आपको अलग से नहीं लेना, तो यहाँ पर सेल, अब देखो सेल दे रखी थी ऊपर नब्बे, वो करोड़ में थी, plus change in stock. Change in stock कैसे निकलता है? क्लोजिंग स्टॉक को ओपनिंग स्टॉक से माइनस करने के बाद, यानी कि ट्वेंटी फाइव क्लोजिंग स्टॉक है और फिफ्टीन ओपनिंग स्टॉक है, तो twenty five minus fifty minus forty, ठीक है। अब देखो इसको निकालूँगा तो कितना आ रहा है ये, इसको जब हम निकालेंगे तो आपके सामने आ जाएगा ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी करोड़, सिक्सटी करोड़, ठीक है। कितना आ जाएगा, सिक्सटी करोड़। तो बेसिकली ये आएगा। अब हमें बेसिकली क्वेश्चन में ये नहीं पूछा था ग्रॉस वैल्यू एडेड, हमें क्या पूछा है, हमें पूछा था net value added at market price. ये है ग्रॉस, ग्रॉस को हमें नेट में कन्वर्ट करना है, ये एन वी ए निकालना है, नेट निकालना है ग्रॉस की जगह। तो हमें ग्रॉस में क्या माइनस करना पड़ता है, डेप्रिसिएशन, जो भी डेप्रिसिएशन है उसको माइनस कर देना होता है। तो हमें क्या निकल जाएगा, नेट। तो ग्रॉस की वैल्यू हमें पता है सिक्सटी करोड़ है। डेप्रिसिएशन, अब देखो डेप्रिसिएशन हमारे को क्वेश्चन में दे रखा है, ये रहा डेप्रिसिएशन ट्वेंटी करोड़ का है, तो ट्वेंटी करोड़ माइनस कर दोगे तो कितना आ गया, फोर्टी करोड़। तो यही आपका आंसर बनेगा, forty crore is your right answer. समझ आ गई बात? तो देखो वही नीचे लिखा हुआ है, जब परचेज और रॉ मटेरियल दे रखा है तो वो सेपरेटली नहीं लेना, क्योंकि वो पहले से ही इंटरमीडिएट कंजम्पशन में इंक्लूड है। चलिए अगली क्वेश्चन की बढ़ते हैं। एग्जाम्पल फोर देखते हैं जरा, देखो क्या लिखा हुआ है इसमें, gross value added at factor cost निकालना है। अब अब फैक्टर कॉस्ट निकालना है तो उसमें आप क्या करना पड़ेगा वो भी समझ लेंगे। इसमें सेल दे रखा है, सब कुछ दे रखा है, चलिए देखते हैं। पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं। देखिए यही फॉर्मूला लिख दोबारा से वैल्यू एडेड निकालने का, जी वी ए इसमें एम पी निकलता है, value output minus intermediate consumption. Value output में सेल्स और चेंज स्टॉक, क्योंकि और कुछ दे नहीं रखा तो सेल्स और चेंज स्टॉक दे रखा था तो वो लिख लिया। अब देखो तो अब इसमें इंटरमीडिएट कंजम्पशन क्या है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो परचेज ऑफ इंटरमीडिएट प्रोडक्ट, जो बेसिकली पीछे इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स को खरीदने में खर्चा हो उसे तो बोलते हैं इंटरमीडिएट कंजम्पशन। इंटरमीडिएट कंजम्पशन का मतलब यही होता है। हालाँकि उसमें सिर्फ परचेज ऑफ इंटरमीडिएट प्रोडक्ट्स वाला खर्चा नहीं आता, कुछ फैक्ट्री के भी कभी कभार खर्चे आ जाते हैं, लेकिन ज़्यादातर खर्चा यही होता है। मशीनरी परचेज करिए, मशीनरी कभी भी इंटरमीडिएट प्रोडक्ट नहीं होता, ध्यान रखना। कैपिटल खर्चा इंटरमीडिएट खर्चा नहीं होता, रॉ मटेरियल होता है इंटरमीडिएट खर्चा, तो ये ध्यान रखना है। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट लिख दिया जब उसने, हाँ आप कह सकते हो अगर सपोज करो मेरा मशीनरी बेचने का ही काम है, मशीनरी खरीदना बेचने का, तब तो मशीनरी आपकी क्या बन जाएगी, लेकिन फिर मशीनरी नहीं बोलूँगा उस समय फिर वो मशीनरी को, अगर मेरा मशीनरी खरीदने बेचने का काम है तो फिर उसे मैं इंटरमीडिएट प्रोडक्ट ही बोलूँगा। तो जब इसने यहाँ पर लिखा हुआ परचेज ऑफ इंटर प्रोडक्ट, यही आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन वाला खर्चा है तीन सौ करोड़, यही आपका होता है, तो तीन सौ करोड़ लिख देंगे।
अब देखिए सेल्स, अब देखिए यहाँ पर सेल दे रखी थी ऊपर 500 करोड़ की, 500 सॉरी थाउजेंड है ये, तो पाँच सौ थाउजेंड, और अब यहाँ से निकालेंगे चेंज स्टॉक क्लोजिंग में से ओपनिंग माइनस करके, तो सेल 500 की दे रखी है, चेंज स्टॉक कैसे निकला है, क्लोजिंग में से ओपनिंग, तो क्लोजिंग था 20, अब माइनस थर्टी, देखो ये अब इसका मतलब है कि आपका स्टॉक बिक गया है। क्लोजिंग आपका 20 है लेकिन स्टार्टिंग में 30 बचा था, 30 था, इसका मतलब है 10 माइनस में आ रहा है। माइनस का मतलब क्या होगा, इसका मतलब आपका स्टॉक बिक चुका है, बचा नहीं है। और यहाँ पर वही माइनस तीन सौ लिख देते दोबारा से, इसको निकालेंगे तो 510 नहीं आएगा, ये 500 माइनस दस करना पड़ेगा, फिर माइनस तीन सौ, तो ये आ जाएगा एक सौ नब्बे थाउजेंड्स, ठीक है। ये आपका gross value added and market price आ चुका है। लेकिन हमें क्वेश्चन में जो निकालना है वो निकालना ये नहीं था, क्वेश्चन में निकालना है gross value added at factor cost निकालना। फैक्टर कॉस्ट का मतलब क्या है, फैक्टर, फैक्टर कॉस्ट का मतलब है कि कोई टैक्सेस इंक्लूड नहीं करने, मार्केट प्राइस में टैक्सेस इंक्लूड होते हैं पहले से, तो इसका मतलब हमें gross value added market price में से टैक्सेस को डालता है, और टैक्सेस कौन से होते हैं, वो इनडायरेक्ट टैक्सेस होते हैं, तो हमें नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस को माइनस कर देना होता है। नेट नेट क्यों बोल रहे हैं, नेट इसलिए बोल रहे हैं बेसिकली, देखो 190 करोड़ यहाँ लिखूंगा, ये इसकी वैल्यू है। नेट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इनडायरेक्ट टैक्सेस में कई बार सब्सिडी भी मिल जाती है हमें, तो इनडायरेक्ट टैक्सेस में से सब्सिडी माइनस कर देनी होती है, तब हमें नेट इनडायरेक्ट टैक्स आता है कि एक्चुअल में कितना देना पड़ा। तो अब यहाँ पर देखते हैं कि क्वेश्चन में इनडायरेक्ट टैक्सेस कौन से दे रखे हैं, सब्सिडी कौन से दे रखी है। तो देखो क्वेश्चन में आप ध्यान से देखोगे तो कोई भी इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है, लेकिन सब्सिडी दे दी चालीस थाउजेंड की, तो कोई बात नहीं, हम क्या करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्सेस को जीरो मान लेते हैं और सब्सिडी की वैल्यू पुट कर देते हैं चालीस थाउजेंड, तो क्वेश्चन सोल्व हो जाएगा। तो 190 यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स देना नहीं पड़ा, बल्कि 40 की सब्सिडी वापसी मिल गई। तो देखो ये माइनस टैक्स, ये माइनस जीरो है और माइनस माइनस फोर्टी, तो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, तो ये कितना आ गया दो सौ तीस थाउजेंड। ये आपका आंसर बनेगा दो सौ तीस थाउजेंड, माइनस माइनस प्लस हो गया। समझ आ रही बात? तो ये चीज़ होती है। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ही बढ़िया तरीके से अभी तक समझ में आ गया है कि किस तरीके से हमने किया है। तो ध्यान रखना है कि जब भी आपको कोई कैपिटल नेचर खर्चा है वो आपका इंटरमीडिएट कंजम्पशन में इंक्लूड नहीं करते, मशीनरी खर्ची है, ठीक है। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। ये बहुत बार पेपर में आता है, कई बार पूछा गया ये वाला क्वेश्चन, कई बार। देखो 2020 में आ रखा है ये क्वेश्चन, ये वाला, कि gross value added market price निकालना है। आप ध्यान से देखना, डेप्रिसिएशन दे रखा है, domestic sale, change stock, export, single use producer good, net indirect. चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने लिख लिया मैंने यहाँ पर फॉर्मूला।
ठीक है, अब आपके सामने देखो, अब आपको पता है वैल्यू आउटपुट में सेल लेते हैं, लेकिन ध्यान रखना है जो सेल लेते हैं वो सेल का मतलब होता है सारी सेल्स। यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे जो डोमेस्टिक सेल अलग दे रखी है, एक्सपोर्ट होता है जो मैंने बाहर सेल करी है देश के बाहर, वो भी तो लेंगे। तो सेल सबसे पहले लेंगे, लेकिन सेल में क्या क्या लेंगे, डोमेस्टिक प्लस इंटरनेशनल दोनों, और चेंज इन स्टॉक भी दे रखा है उसको भी लेते हैं, आपको पता है वैल्यू आउटपुट में। तो पहले वैल्यू आउटपुट में सही से लिख लो कि क्या क्या आएगा, क्या क्या आएगा। डोमेस्टिक सेल्स आएगी, उसको प्लस करना है, एक्सपोर्ट्स उसको प्लस करना है, और चेंज इन स्टॉक उसको प्लस करना है। तो पहले आप लिख लो सही से। अगर इंटरमीडिएट कंजम्पशन डायरेक्ट दे रखे है उसकी वैल्यू डायरेक्ट लिखते हैं, तो देखो डायरेक्ट है कि नहीं है, तो ध्यान रखना। ये देखो इसका मतलब क्या होता है, यहीं पे लोग फंसते हैं। सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड्स, इसका मतलब क्या होता है कि जो मैं एक ही बार यूज कर रहा हूं, दोबारा नहीं कर रहा हूं। जो भी इंटरमीडिएट गुड्स होता है वो सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड ही होता है। भाई आपने पीछे से सामान खरीदा आगे बेचने के लिए, या उसको आगे यूज करके उसको बेचोगे, तो वो सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड तो है। ये थोड़ी है कि आप उसको यूज कर रहे हो, बार बार थोड़ी यूज कर रहे हो। आपने सिर्फ पीछे से माल खरीदा और तुरंत उसको यूज करके आगे बेचोगे, तो ये सिंगल यूज प्रोड्यूसर, एक ही बार यूज करते हो उस सामान को, उसे इंटरमीडिएट कंजम्पशन ही बोलते हैं, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट ही बोलते हैं। तो 120 रुपये का आपने जो पीछे सामान खरीदा वो इसलिए खरीदा क्योंकि आपने सिर्फ सिंगल यूज़ करना था, यानी कि सिर्फ उसको बना के आगे बेचना था, तो इसलिए वही आपका 120 रुपये ही इंटरमीडिएट कंजम्पशन है। ठीक है, ध्यान समझना बात। अब आगे डोमेस्टिक सेल की वैल्यू आपकी दे रखी थी 200, एक्सपोर्ट दे रखे थे आपके 10, और चेंज स्टॉक कैसे निकलेगा, डायरेक्ट दे रखा था। देखो चेंज स्टॉक निकालने की जरूरत नहीं है आपको, क्लोजिंग में से ओपनिंग माइनस करके माइनस का 10 रुपये दे रखा है, इसका मतलब माइनस का है तो फिर इसका बिका होगा स्टॉक, तो माइनस का 10 रुपये आ जाएगा सीधा। तो यहाँ पर मैं प्लस में लिखूँ सीधा माइनस करके लिख देता हूँ 10 रुपये, और यहाँ पर आ गया माइनस एक सौ बीस। तो देखो 10 से 10 तो कैंसिल हो गया, तो 200 में से 120 गए कितना आ गया, 80 लैक्स। कितना आ गया, 80 लैक्स। अब क्वेश्चन में आपको जानबूझ के फंसाने के लिए नेट इनडायरेक्ट टैक्स दे रखे थे, इसका कुछ भी नहीं करना हमें, डेप्रिसिएशन का कुछ भी नहीं करना, क्योंकि ऊपर पूछा क्या गया है, gross value added and market price, और जो हमारा वैल्यू एडेड से निकलता है वो यही तो निकलता है, gross value added market price, तो कुछ भी नहीं करना था, तो ये चीज़ करनी थी। ठीक है, ये ऐसे करते क्वेश्चन। देखिए ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है पेपर में, एग्जाम्पल सेवन देखते हैं। अब calculate net value added at factor cost निकालना है। अब देखो, अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन में ड्यूरेबल प्रोड्यूसर गुड्स, ध्यान रखना ड्यूरेबल नॉन ड्यूरेबल जो होते हैं एक तरह का कैपिटल गुड्स की कैटेगरी में आ गया वो, यानी कि जो लंबे समय तक यूज़ करता हूँ, जो एक ही बार यूज़ करता हूँ उसे क्या बोलते हैं, उसे रॉ मटेरियल बोलते हैं या इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बोलते हैं। और जो बार बार यूज़ कर रहा हूँ ड्यूरेबल मतलब लंबे समय के लिए, उसे क्या बोलेंगे, उसे ज़्यादातर हम कैपिटल में कैपिटल गुड्स की कैटेगरी में डाल देते हैं, ठीक है। हालांकि तो ये इस पे देखो दस साल का टाइम स्पैन है और दस लाख का खरीदा, तो इसका मतलब दस साल तक चलेगा, तो हर साल इसकी वैल्यू डाउन कितनी होगी। तो देखो डेप्रिसिएशन कैसे निकलता है, कॉस्ट कितने का एसेट था डिवाइड कर दो एस्टिमेटेड लाइफ से, तो दस लाख अपॉन दस साल यानी कि एक लाख, एक लाख रुपए हर साल इसकी वैल्यू डाउन करनी पड़ेगी, उसी को बोलते हैं डेप्रिसिएशन, ठीक है। चलो पहले लिखते हैं हम। देखो सबसे पहले आपको क्या लिखाना है, सबसे पहले तो आप यहाँ पर वही निकालो कि बेसिकली डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन निकलेगा वही से कॉस्ट एसेट कितने का खरीदा, जो ड्यूरेबल एसेट है वो ड्यूरेबल गुड्स है वो एक तरह का एसेट है जो लंबे समय यूज़ करोगे आप, अपॉन एस्टिमेटेड लाइफ। तो आपने आपने दस लाख रुपए का खरीदा एसेट और उसका दस साल चलेगा, इसका मतलब हर साल एक लाख रुपए उसकी वैल्यू डाउन करनी पड़ेगी, उसी को डेप्रिसिएशन बोलते हैं। और डेप्रिसिएशन निकालने के लिए ये तरीका निकाला उसने। अब हम वही, अब हम फॉर्मूला लगाते हैं वैल्यू एडिड का। पहले तो वैल्यू एडिड यानी कि G V A market price में जो निकलता है, तो हमें कैसे निकालेंगे, value of output minus intermediate consumption, ठीक है। अब देखो वैल्यू आउटपुट कैसे निकालेंगे, क्या क्या दे रखा है क्वेश्चन में, ध्यान से देखोगे तो आप क्वेश्चन में दे रखा है आपके सामने सेल दे रखी है, तो जब सेल दे रखी है, अब ध्यान रखना इसमें ये नहीं समझना अनसोल्ड गुड्स, ये अनसोल्ड गुड क्या होता है, यही तो होता है चेंज इन स्टॉक, कि स्टॉक आपका जो नहीं बिक पाया उसी को तो बोलते हैं चेंज इन स्टॉक। और प्लस में है तो दो रुपये, दो सॉरी दो लाख का, दो लाख का आपका क्या है चेंज इन स्टॉक दे रखा था। तो हमें क्या क्या लेना पड़ेगा वैल्यू आउटपुट में, सेल्स प्लस अनसोल्ड, जब क्वेश्चन में अनसोल्ड क्या रखा था ना, अनसोल्ड स्टॉक ही लिख दो उसको आप, इसको चेंज स्टॉक भी लिख सकते हो सीधा, और कुछ नहीं लेना। आगे इंटरमीडिएट कंजम्पशन क्या दे रखी है, मैंने क्या बताया था, सिंगल यूज प्रोड्यूसर गुड को क्या बोलते हैं, जो बार बार यूज करता हो तो वो तो बेसिकली कैपिटल नेचर का हो गया, लेकिन जो एक बार करूंगा उसे क्या बोलेंगे, सिंग आपको रॉ मटेरियल यानी कि सिंगल यूज प्रोड्यूसर को क्या हो गया, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट हो गया, जिसको मैं खरीदा इसलिए है क्योंकि सिर्फ मैंने आपको आगे बेचने के लिए खरीदा है। तो पाँच लाख रुपए का क्या हो गया, इंटरमीडिएट कंजम्पशन।
तो ये लिख दिया। तो सेल दे रखी थी आपके सामने बीस लाख की, अनसोल्ड स्टॉक था दो लाख का, माइनस पाँच करूँगा तो ये आ गया बाईस में सत्रह लाख। सत्रह लाख का अभी आंसर नहीं आया, ध्यान रखना, अभी सत्रह लाख क्या आया ये जीवी एट मार्केट प्राइस, लेकिन अभी निकालना क्या है क्वेश्चन में, net value added at market factor cost, वही मार्केट प्राइस नहीं, तो net value added at factor cost कैसे निकालूंगा, जी वी ए से निकालूंगा। देखो सबसे पहले तो आप इसको ग्रॉस से नेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा, बिकॉज क्वेश्चन में नेट निकालना है, तो डेप्रिसिएशन माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे सामने क्या आ गया, net value added at market price आ जाएगा। उसके बाद अगर फैक्टर कॉस्ट निकालना है मुझे तो मार्केट प्राइस से मुझे कन्वर्ट करके फैक्टर को कैसे निकालूंगा, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस करने पड़ेंगे, यानी कि N I T, net indirect taxes जो भी हमने समझा था, ठीक है। तो सत्रह लाख दे रखा था, डेप्रिसिएशन हमने ऊपर निकाला अभी अभी, यही डेप्रिसिएशन निकाला एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए यानी कि नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस। अब देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, जीएसटी दे रखा है, ये इनडायरेक्ट टैक्स होता है, जीएसटी आपको पता होना चाहिए ये क्या है, इनडायरेक्ट टैक्स। तो एक लाख रुपए क्या करो, इनडायरेक्ट टैक्स है, तो एक लाख रुपए माइनस करो, सब्सिडी तो है ही नहीं, तो यही नेट इनडायरेक्ट टैक्स हो गया। इनडायरेक्ट टैक्सेस माइनस सब्सिडी तो होता है नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस, लेकिन क्वेश्चन में क्या दे रखा है, सब्सिडी नहीं दे रखी, तो यही नेट इनडायरेक्ट टैक्स हो, तो सब्सिडी जीरो मान ली, तो पंद्रह lakh is your right answer. समझ आ गई बात? उम्मीद करता हूँ अच्छे से आपको समझ में आएगा। आज की वीडियो में हमने ये समझे, क्वेश्चन समझे, और वीडियो पसंद आई है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, all the best.